Hello Students! Very Good Morning! Last time हमने Kingdom planted पढ़े लिया था जिसके अंदर हमने अपने युनिवर्स में, अपने ब्रह्मान में अपने आर्थ पे जितने भी plants हैं उनको कैसे classify कि पहुए गया, कैसे उनकी divisions में उनको बाटा गया, सारी चीजे हमने complete कर लए थी सेम उसी तरिके से आज हम एनिमल्स के बारे में बढ़ेंगे कि हमारा जो किंग्डम एनिमीलिया है एनिमल के अंदर कितने टाइब के फाइलम्स होते हैं तो जैसे कि हमने डिवीजन प्लांट की जब भी बात करते हैं तो हम डिवीजन वर्ड यूज करते हैं और एनिमल्स के बात जब करते हैं तो हमने प्लांट के डिवीजन बताये थे Elga बताया था Brio को बताये थे Teridophyte सी जिमनों स्में बताये थे और Angios букв मों बताये थे तो हमने पांच डिवीजन में उनको बढ़ दिया था आज हम ऐसे ही animals के बारे में पढ़ेंगे और animals को भी हम different different phylum में divide करेंगे तो सबसे पहली बात कि animals होते क्या है तो animals are the multicellular and heterotrophic organisms इनके अंदर cell wall नहीं होती, they are without cell wall and they don't have the chlorophyll और इनके अंदर chlorophyll भी नहीं होता यह कुछ pictures है different different animals की जो relate करते हैं different different phylum से तो देखते हैं kingdom animalia के अंदर kingdom animalia के अंदर कितने तरह के phylum आते हैं, कितने तरह के phylum आते हैं इसका मतलब यह है कि पूरे animals को हमने 11 parts में divide किया है 11 भाग में बाता गया है तो सबसे पहले जो simplest organisms हैं, उनका नाम porifera है फिर nideria है, धान देंगे, कि sea silent है फिर tinnifora है, फिर platyhelminthys है, askyhelminthys है, anilids है arthropods है, mollusk है, echinodermita है, hemichordates है, and the chordates तो हमने आप picture से भी पता लगा रहे होंगे कि 11 तरह के अलग अलग picture है हमने पूरे animal kingdom को, animalia को हमने 11 phylum में बाट दिया है, 11 भाग में बाट दिया है जैसे हमने plants को 5 भाग में बाटा था, algae में बाटा था, bryophyte, terrophyte में बाटा था, zimnosperms और angiosperms में बाटा था, वैसे तो आज हम सबसे पहले बाट करेंगे कि kingdom animalia को 11 भाग में बाटा तो वो कौन-कौन से characters थे, classification का क्या तरीका था, जिससे हमने इनको 11 part में डिवाइड किया, 11 file में डिवाइड किया, तो सबसे पहला तरीका था level of organization, कि उनका organization कैसा है, कैसे वो बने है, उनकी body का shape structure कैसी है, symmetry कैसी है, उसकी embryonic layers कैसी है, जनम लेता है, जब वो embryo stage में होता है, उसके अंदर कौन-कौन सी layers है, जिसको हम germinal layers बोलते हैं, उसकी body cavity कैसी है, body cavity कैसी है, body cavity कैसी है, body cavity को हम siloom बोलते हैं, one by one आप हर एक word को अभी आगे, जान जाओगे, इनका सभी का पूरा explanation हम करेंगे, वो organism कैसा है, एक single part में है, segmented part में है, यह हमें देखना है, उसके अंदर not record है या नहीं है, यह हमें देखना है, यह हमारे पास 6 वो तरीके हैं, 6 वो step हैं, जिनके basis पे हमने kingdom animal layer को 11 फाइला में divide किया हुआ है, या फिर मैं बोल सकता हूँ, 11 फाइला मिलके, एक animal kingdom बनाते हैं, तो हमारा universe, हमारी जो diversity है, living organisms के बहुत huge है, आप देख पारे हो, different different pictures हैं, हर के अपने अलग अलग फाइला है, तो सबसे पहले बात करते है, level of organization की, तो प्यारे बच्चों, आप ये चीज़ पहले भी पढ़ चुए हो, कि कोई भी organism होता है, जो उसकी body होती है, उसकी organization होती है, जिस चीज़ से बना होता है, उसके चार्ट रहे के levels होते हैं, based on the organization of cells, animals are grouped into four levels, जो उसकी कोशिक आए हैं, उनकी cells हैं, वो किस level तक organized हैं, सबसे पहले cellular level of organization, इस बात से समझेंगे बच्चे, कि इस level के अंदर जो भी animal है, उसका highest organization level क्या है, cell है, मतलब cell से उपर नहीं है, उसके अंदर कोई भी tissue नहीं है, उसकी पूरी जो body है, वो cell की बनी होई है, फिर है tissue level organization, कि उस animal की body के अंदर shell भी है, और tissue भी है, cells aggregate होके tissue ब हम उसका dissection करेंगे, तो हमें tissue level of organization मिलेगा, third one is organ level of organization, कि उसकी body के अंदर हमें organ भी मिलेंगे, animal की body के अंदर हमें organs भी मिलेंगे, and fourth is organ system level of organization, यह हमारा highest level of organization है, जिसको हम फिर बाद में बोलते है, organism बोल देते हैं, तो हमारे पास चार ये तरीके है, चार levels है, जिसकी base पे हम क्या करते है, grouping करते है, organization की, so level of organization अगर पूछ लिया जाए, different different file का, तो different different होगा, cellular level भी होगा, कुछ tissue level के भी organism होगे, कुछ organ level के organism भी होगे, कुछ organ system level के भी organism होगे, तो जैसे कि आप अच्छे से देख पा रहे हो cellular level of organization, ये जैसे पौरिफेरा, एक animal है, जिसका नाम है पौरिफेरा, सबसे पहला हम पढ़ेंगे, इसी को पढ़ेंगे, पौरिफेरा, तो उसका एक character ये है, कि इसकी organization क्या है, तो इसकी organization क्या है, cellular level of organization, आप पौरिफेरा का example देख पा रहे हो, आप अच्छे से picture, इसके अं not aggregated to make tissue or organ system, okay, example is, पौरिफेरा, tissue level of organization, cells are arranged into tissue, तो हमारा सबसे पहला पौरिफेरा तो उससे एडवांस क्या होगा, निडेरियंस and टिनोफोरा, organ level of organization, tissue are arranged into organs, higher animals बोलते हैं, जहां पे भी जिस animal में भी tissue level आजाता है, organ level, sorry, organ level आजाता है, organ level का बना होता है, उसका level of organization organ है, तो वो कह है, higher animal है, तो यह जो हमारे पास पौरिफेरा है, निडेरिया है, और टिनोफोरा है, यह क्या है, lower organ, lower animals, these are the lower animals, इनको हम lower animals बोलते हैं, organ system of level of organization, organs are associated with organ system, each system perform a physiological function, higher animals, यह भी क्या है, जैसे हम, हम किसी के हैं, हमारे level of organization क्या है, organ system level है, ओके, चलिए, तो level of organization आप लोगों ने देखा, अच्छे से यह देखिए, आप यह hydra का diagram है, हमारे पास, यह हमारे पास round warm का diagram है, organ system of different animals shows complexity, जैसे कि digestive system, किसी भी organism के अंदर digestive system है, हम journal characters बढ़ रहे हैं, जैसे कि जब हम porifera पढ़ेंगे, तो आप से पूछेंगे, इसके अंदर भी digestive system incomplete है, complete है, ठीक है, तो एक बार अगर हम, अच्छे से यह बात समझ जाएं, कि, इनकी journal characters के हैं, तो हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, जैसे digestive system, दो टाइप का होता है, for example, hydra, incomplete digestive, it has only a single opening, that act as a mouth or anis, जो mouth की तरह भी काम करेगे, और anis की तरह भी काम करेगे, ऐसा organism, जिसके अंदर incomplete digestive system है, इसका मतलब है कि, in और out के लिए सरफ एक ही opening है, वही opening है, जो mouth भी काम करेगे, और anis भी काम करेगे, तो इसका best example का है, hydra and planaria, okay, hydra and planaria, got my point, चलिए, complete, it has the two openings, it has both, mouth and anis, mouth भी होगा और क्या होगा, एनस भी होगा, circulatory system, दो तरह का होता है, open circulatory system और closed circulatory system, देखे, open circulatory system का मतलब क्या हो गया, कि blood है, वो पूरे organism के अंदर भेह रहा है, उसके अंदर कोई भी tubes नहीं है, tube system नहीं है, मतलब veins नहीं है, arteries नहीं है, वो जो पूरी की पूरी भोड़ी है, वो openly भेह रहा है, that is called open, and close, मतलब कि वो एक system बना हुआ है, एक system से है, उसके अंदर arteries भी है, veins भी है, उसके अंदर pumping system भी है, सारा system, हम आगे आपको one by one पढ़ाएंगे, तो आपको याद रखना है, circulatory system open होगा, या close होगा, next, symmetry, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी, देखें, मजा आएगा आपको पढ़ने में, symmetry का मतलब क्या हुआ, arrangement of similar body parts on the two sides of main axis of the body, देखें कि कोई भी organism है, कोई भी organism है, उसको symmetrical organism कब कहेंगे, जब अगर उसको बीच में से divide करो, तो दोनों side equal आए, equal का मतलब कि जो number of parts है, वो भी क्या है, equal हो, जैसे asymmetrical organisms, the body cannot be divided into two similar parts, ये word देखें, similar parts का मतलब, जैसे कि मैं ये कहूँ, for example, अगर हमें काटना शुरू किया जाए, तो हमारी एक आख इदर रहेगी, एक इदर, एक नाख इदर रहेगा, एक नाख इदर, एक आख इदर, एक आख इदर, एक आख इदर, तो मतलब अगर हम खिसी भी organism को बीचो बीच काटते हैं, ये देखें, इसको हमने बीचो बीच काटा, तो सेम मीरर इमेज है, एक वल सिमिलर पार्ट्स में डिवाइद हुया, और गनीजम, तो एक जामपल देखें, ए बेटल, ए बेटल हैस्टा, शॉरी, नॉट इस वन, बाइदर इस वन, बाइदर, बाइदर का मतलब two equal halves, okay, so body cannot be divided into two similar parts, इसका मतलब का हो asymmetry, symmetrical body can be divided into two similar parts, body दो पार्ट में divide हो जाती है, तो इसको क्या बोलते है? Asymmetrical, अगर two parts, equal parts में divide नहीं होती तो इसको क्या बोलते हैं? Asymmetrical, अब इसमें भी एक और चीज है, जैसे कि Radial Symmetry या फिर Bilateral Radial Symmetry का मतलब क्या हुआ? Your body can be divided into two equal halves by any vertical plane along the center कोई भी एक organism है, उसको center से आप किसी भी direction से काट दीजिए किसी भी direction से काट दीजिए, जैसी एक organism है, इसको मैंने पहले इधर से काटा दो equal halves में आ गया, फिर येक organism है, इसको फिर मैंने इधर से, sorry, इधर से काट दीजिए तो किसी भी plane से, किसी भी direction से काटो, वो बिलकुल exact two equal halves में divide करेगा उसको बोलते है, radial symmetry, क्या बोलते है इसको? radial, by any vertical plane, vertical plane का मतलब समझे गहें? vertical plane, यह देखें, मैंने गलत लिखे दिया था, this is not there, vertical plane only, कि आप इसको इधर से, यह देखें, आपने यह organism है, आपने इसको इधर से काट दिया, बिलकुल इकवल कटा, आपने इसको इधर से काट दिया, बिलकुल इकवल कटा, okay, bilateral, here body can be divided into, one right and left halves, only in one plane, अभी मान यह देखें, यह cockroach है, इसको आपने काटा, सरफ एक एंगल से, अगर आप इसको इधर से ही काटोगे, तो ही दो equal halves में कटेगा, अगर आपने इसको इधर से काट दिया, तो equal halves में कटेगा, नहीं, जैसी यह देखें, यह सो है, यह देखें, इसको अगर आपने इसको बिलक into left only one plane किसी भी एक प्लेन से अगर काटते हो दो इकल हाप में कटता है तो bilateral और radial का मतलब क्या हुआ कि कोई भी organism है वो दो इकल हाप में कट जाएगा vertically आप किसी भी एंगल से काट दो उसको चलिए है okay now symmetry radial symmetry और आपने क्या पढ़ा बाइलेटर समीट्री पढ़ा आपने पढ़ा ना रीडियल समीट्री ना आपने रीडियल समीट्री पढ़ा और बाइलेटरल समीट्री पढ़ा तो देखें याद रखेंगे पोरिफेरा नेडरियंस टीनिफोरा और इकाइनोडर्म में अडल्ट आगे नाम याद हो जाएंगे आपको वन बाइवन जब हम पढ़ाएंगे ना तब बाइलेटरल बोडिकें डिवाइड इंडिवाइड इंडिवाइड इसको बीच में सकाटे लेफ्ट और दो इकल हाफ में डिवाइड हो जाता है किसी भी प्लेहन से तो उसको बोलते हैं रेडियल क्या बोलते हैं चलिए चलिए यह वर्ड बार बार आएगा आप लोगों को इसलिए आपको समझना पहुश जरूरी है डोर्सल साइड कौन सी वेंटरल साइड कौन सी देखिए यह जो पेट वाली साइड है यह है वेंटरल और यह पीट वाली जो साइड है यह क्या है डोर्सल माउथ वाली साइड को हम हमेशा क्या बोलते हैं एंटीर और टेल वाली साइड को हम क्या बोलते हैं पोस्टीर बहुत बार पूछा जाता है बहुत बार ओके बहुत बार कन embryo from which all the body organs are formed देखिए जब organism embryo level पे होता है embryonic stage पे होता है male और female के fusion से क्या बनता है zygote, zygote से क्या बनता है embryo अब जब embryo level जो होता है वहाँ से development शुरू होता है body बनना शुरू होती है तो जब body बन रही होती है तो वहाँ पे तीन या दो कुछ layers होती है जिसको हम बोलते embryonic layers embryo की ही layers होती है हम उनको embryonic layer बोलेंगे या फिर germ layer बोलेंगे जो की organism के body parts बनाती है यह embryo है embryo धिरे धिरे बड़ा होके तो adult बनता है embryo जब develop होना शुरू होता है तो हाथ आता है पेर आता है मूँ आता है human beings के अंदर भी तो जो यह सारी चीज़े हो रही होती है जो development हो रहा होती है organization जो हो रही होती है यह जो manufacturing हो रहा होता है कि body parts का वह कहां से होता है तो वह होता है किस वज़े से embryonic layer या germ layer so there are the layers of embryo from which all body organs are formed हमारी body की जितने भी organs है वो एक layers होती है कुछ layers होती है embryo की जिनसे बनते हैं based on the number of germ layers animals are of two types diploblastic animals and triploblastic animals diploblastic animals वो animals होते हैं जिनके अंदर embryo की सिरफ और सिरफ दो ही layer होती embryo की दो ही layer होती है tryptoblastic animals वो होते हैं जिनकी embryo के अंदर three layers होती है three germ layers okay तो उन layers का नाम क्या है आप देख लेते हैं क्या नाम है देखे यहां से देखते हैं यहां से mesoderm endoderm and ectoderm ectoderm बाहर mesoderm meso बीच वाली endoderm endo अंदर वाले endoderm तो embryo की तीन layer होई कौन-कौन से भी mesoderm mesoderm ectoderm और endoderm आप ऐसे याद करेंगे e me ectoderm mesoderm और endoderm okay got my point यह 3 germ layer अगर किसी के organism के अंदर सरफ ectoderm और endoderm है तो वह कैसा organism है diploblastic animal है और किसी के अंदर तीनों ही है तो कैसा है diploblastic तो देख लिए यह embryo है आप यह लगाई और embryo की layers है एक layer दो layer और अलग-अलग color दिया हो है अलग-अलग यह रहा यह क्या है endoderm यह क्या है embryo अब इन्हीं के development से इन्हीं के function से body organs बनते हैं ओके यह देखें बहुत सुंदर बनाया हुआ है diploblastic animal देखें diploblastic animal इसके अंदर सरफ दो layer है एक endoderm है और एक क्या है ectoderm है और जो बीच वाली है बीच वाली जो है जिसको mesogalia mesoderm बोला गया है वो क्या है non-living layer mesogalia इसको क्या बोलता है mesoderm को क्या बोला है mesogalia because it is non-living it is non-living so it is a diploblastic animal two germ layer the outer is ectoderm and the inner is endoderm and in between that these two layers inner layer और outer layer ectoderm और endoderm के बीच में जो layer है वो उसको क्या बोलते है मिजोगेलिया बोलते है तीन germ layer series ectoderm, endoderm and mesoderm यहां भी इसको mesoderm क्यों बोला है क्योंकि यह living है okay यह living है so आप से पूछ लिया जाता है कि animals कितने टाइप के animals की germs layer के basis पे animals को क्या बोलते है तो आप बता सकते हो डिपलोब्लास्टिक animals बोल सकते है और टिपलोब्लास्टिक एनिमल्स बोल सकते है now silome silome का मतलब क्या होता है body cavity cavity का मतलब क्या हुआ जैसे आप बोलते हो नहीं मेरे रहीच में कहीं पर भी space है, तो क्या कहलाएगी cavity कहलाएगी? तो हम देखते हैं, बोडी cavity को scientifically क्या बोलते हैं ? सिलोम इस cavity का नाम क्या है? सिलोम, चलिए, देखते हैं इस cavity lined by mesodome यह cavity कहां मिलेगी ? it is the cavity lined by mesodome mesodome, lined by mesodome यह देखे यह हमारी क्या है यहां दिस इस दा सिलोम यह क्या है सिलोम है सिलोम का मतलब कैवेटी है यह हमारी तो यह देखिए यह हमारी एक्टोडर्म होगी ठीक है यह हमारी एंडोडर्म होगी और यह हमारी क्या थी मीजोडर्म और मीजोडर्म के बीच में क्या है यह मिजोडम के काली स्पेस हैं सारा का सारा यह काली स्पेस है इसको हम बोलते हैं सिलोम क्या बोलते हैं इसको सिलोम बोलते हैं इसके बीच में जो स्पेस है इसके बीच में जो जिगह है इसको हम क्या बोलते हैं सिलोम बोलते हैं तो शिलोम, चले हैं, बेस्ट ओन दे नीच्र आफ शिलोम, एनीमल से थी थी ताइप ओफ सिलोमेट, यह जो कैवेटी है यह भी तीन टाइप के होती है, ऐसिलोमेट, सिलोमेट, एंड सुडो सिलोमेट, अम मैं आपको बता हूँगा, सुडो का मतलब होता है, जूठा, फैक, sylomate, asylomate और pseudo sylomate asylomate जिसके अंदर cavity ना हो sylomate जिसके अंदर cavity हो pseudo sylomate जिसके अंदर cavity तो हो लेकिन वह बिल्कुल clear ना हो पौँछ सिम्पल सी बात अभी दिखा देता है asylomate, no sylom, कोई भी cavity नहीं कोई भी sylom, कोई भी cavity नहीं है किस-किस में? पौरिफेरा में और प्लाटी हैलमेंथिस पौरिफेरा एंद प्लाटी हैलमेंथिस okay, pseudo sylomate, false sylom देखे, है cavity है ये रही, ये रही, ये रही cavity है, लेकिन देखे, बीच-बीच में इसके layer भी हैं, बीच-बीच में कहा है? layers भी हैं, तो completely पूरा sylom नहीं है, पूरा sylom नहीं है इसको क्या बहला है? pseudo sylomate sylomate, जिसको हम true sylom बोलते हैं बिल्कुल हमें clear sylom दिखरी है ये रही, बिल्कुल clear sylom space दिख रहा है okay, here the sylom arise from the mesoderm, sylom is lined by parital layer parental layer and filled with sylomic fluid, ये question पूछ लिया जाता है sylom, जो cavity है उसके अंदर कौन सा fluid होता है, तो उसके अंदर कौन सा है, sylomic fluid होता है तो analytes से लेके core data जो हमारे phylum है उन सभी में true cavity मिलती है okay, जैसे देख लेते हैं asylomate, कोई भी sylom नहीं है, हमने क्या किया? हमने porifera को या platy halminthes उसको हमने बीच में से काटा और हमने उसकी germs layer देखी तो हमने देखा कि इसके सारे के सारा system कहीं पर भी space नहीं है digestive track है digestive track from endodermis body covering from ectoderm, इसकी जो body cover है platy halminthes या organism है इसकी जो body की covering कोन बना रही है ectoderm बना रही है, इसका digestive system कौन बना रही है, endoderm बना रही है tissue filled region और tissue filled region है वो कौन बना रही है, अंदर के tissue कौन बना रही है mesoderm बना रही है, क्योंकि यही तो तीन layer है जो organism को complete करती है organism को, तो यहाँ पर कहीं पर cavity नहीं है, इसलिए assylomate, pseudosylomate या false cavity है, तो हमने देखा, एक S के halminthus हमने उठाया है, उसको हमने बीच में से dissect किया, तो काटा कि, yes इसके अंदर space है, लेकिन complete space नहीं है, इसलिए हमने क्या बोल देखा pseudo-sylomate, true-sylomate true-sylomate में हमने analytes को लिए हमने काट के देखा उसको, तो देखे यह रा space, इसके अंदर क्या है cavity, sylom है, this is the sylom, we have found that it has a clear sylom okay, यह देखा रहा है, function of sylom क्या काम करता है, function को reduce the friction between the visceral organs, जो हमारे organs होते है उनके बीच में, friction को reduce करता है देखे, यह जो organs है, इनके बीच में friction को क्या करता है, यह reduce करते है, organs के बीच में friction को क्या करते है, reduce एक और जो important point है, जो आप लोगों को पता करना है about the animals, कि उनकी metamerism, metamerism का मतलब यह हुआ बेटा, कि animal है, वो कैसा है, segmented है, या without segmented है, धान रखे, it is the phenomena in which the body or the organ is externally externally and internally divided into repeated segments अगर मान लीजे, यह organism है, इसको मैं बीच में से काटूँ, तो यह पूरा का पूरा organism क्या है, segments में कट जा है, एक तो हमें भार से ही लगे, कि यह segmented है, segmented है, segmented है, जैसे कि एक तुम है कोई shirt का check का design पहन लो, तो मैं भार से ही लगे, और कोई, अगर मैं कहूँ कि जैसा मेरा check का design है, वैसा ही मेरी अंदर body का भी design है, तो it is the phenomena in which body organ is externally and internally divided into repeated segment में टमर, तो हर एक segment को क्या बोलते हैं, मैं टमर बोलते हैं, okay, now, notochord, it is that mesoderminal derived, यह धान रखना है, बहुत important question है, यह पुछा जाता है, notochord में, कि जो notochord है, वो कहाँ से drive होती है, mesoderms है, एक sporting road है, from on the dorsal side, during the embryonic development in some animals, कि embryonic जब develop हो रहा है रता है, तो dorsal side, मतलब पीछे वाली side में road बनती है, यह रही, dorsal side, animals with notochord are called chordates, जिन भी animals की notochord होती है, उनको हम क्या बोलते हैं, non-cordates, तो देखिए, अब हमें करना क्या है, अब यह देखिए, अब हम सारी यह चीज पढ़के आए है, level of organization पढ़के हैं, jam layer पढ़के हैं, smittry पढ़के हैं, silom पढ़के हैं, तो हमारे पास जो 11 phylum है, उसमें देखिए, porifera, cnideria, porifera, nideria, tenophora, platy helminthis, अर्थोपोर्ड, molest, echinodermata, having cordates, and cordata, देखते हैं सबसे पहले, porifera, porifera में level of organization कैसा है, cellular, germ layers नहीं है, okay, germ layers, okay, symmetry कैसी है, इसकी asymmetrical है, और क्या है, radial पर हो सकता है, silom कैसा है, axilomate, axilomate का मतलब कोई भी silom नहीं है, आप देखिए, nideria, tenophora में, level of organization कैसा है, tissue, germ layer, diploblastik, मतलब, ectoderm है, और endoderm है, symmetry कैसी है, radial है, कैसी है, radial, दो बताए थीन, एक radial और एक bilater, radial का मतलब, एक plane से अगर काटते हैं, sorry, radial का मतलब, अगर vertically किसी भी plane से काटते हैं, तो वो दो equal half में बढ़ जाता है, कोई भी organism है, उसको किसी भी plane से काटो, वो दो equal half में बढ़ जाए रहा, acylomate है, platyhelminthes कैसे है, tryptoblastik है, और bilateral है, okay, analyt से लेके coordinate तक सारे के सारे level organization क्या है, organ level, तो जहां से भी organ system या organ level organization स्टार्ट हो जाती है, वो higher animals है, तो इस तरहें से आपको हर एक और phylum पढ़ना है, जैसे हमारा सब से पहला है phylum porifera, तो phylum porifera के बारे में अगर हमें जानना हो, तो हम क्या-क्या जानेंगे, level of organization जान लेंगे, body symmetry जान लेंगे, germinal layer जान लेंगे, siloam जान लेंगे, habit और habitat जान लेंगे, digestive system, respiratory system, circulatory system, reproduction के ऐसा है, उसके example और उसके unique features, तो इसका मिलब porifera हमारा पूरा हो गया, तो देखे, journal characters, phylum porifera के, एक बार हल्क, बस आपको समझाने के लिए मैं एक बार यह सा कर रहा हूं, otherwise we will see in the next class, grade of organization, cellular, cellular level है, symmetry, mostly asymmetrical, अच्च कोई symmetry नहीं होती, कुछ एक radial होते है, germinal layer, no, siloam के बारे में हमें पता है, these are the acylomates, यह सारे कैसे हैं, acylomates, acylomates का मतलब कोई भी इनके अंदर cavity नहीं होती, तो आप यहां तक पढ़ें, और कोई भी doubt हो तो मुझे बताएं, और एक बात का ध्यान रखें, अगर आपको यह जो आज का लेक्चर मैंने आपको लिए त्यार किया है, आप इस बात का ध्यान रखेंगे, कि यह terms, यह terminology आपको बिल्कुल clear हो जाए, ताकि आने वाले time में कोई भी फाइलम अगर आपको पढ़ना हो, तो आप उसको अच्छे से बढ़ सके, Thank you very much, have a nice day.